दुनिया के सात अजूबों में ताजमहल का नाम शुमार है। भारत के आगरा में स्थित मोहब्बत की निशानी को देखने के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, यह ताजमहल सिर्फ आगरा में नहीं बल्कि दुनिया के एक और देश में भी है। यह बात आपको सुनकर जितनी अटपटी लगी होगी, उसके पीछे की कहानी भी उतनी ही दिलचस्प है। आइए जानते हैं इससे जुड़ी बात हमारे फैक्ट नंबर थ्री में।
यह ताजमहल कहीं और नहीं बल्कि भारत के पड़ोसी देश बांग्लादेश में स्थित है, जो असली ताजमहल की कॉपी कहा जाता है। हालांकि इसका निर्माण सदियों पहले नहीं बल्कि 10 साल पहले यानी साल 2008 में शुरू हुआ था। भारत में स्थित ताजमहल की तरह बनाने में इसे महज पाँच साल का वक्त लगा। इसका निर्माण बांग्लादेश के अमीर फिल्म निर्माता अहसानुल्लाह मोनी ने छप्पन मिलियन डॉलर में किया था। हालांकि इसके बनाने के पीछे की कहानी भी काफी दिलचस्प है। कहा जाता है अहसानुल्लाह चाहती थी कि जो लोग पैसों की कमी की वजह से असली ताजमहल को देखने के लिए भारत नहीं जा पाते, वो इसका दीदार यही कर ले। हालांकि कुछ लोग यह वजह जानकर इस हूबहू ताजमहल की दिखने वाली इस नायाब निशानी को गरीबों का ताजमहल भी कहते हैं। इसका साइज और डिजाइन काफी हद तक असली ताजमहल से मिलता है। इसे बनाने के लिए इटली से संगमरमर और ग्रेनाइट मंगवाए गए थे। इसके साथ ही इसमें हीरो का इस्तेमाल किया गया है। कहा जाता है कि ये हीरे बेल्जियम से मंगाए गए थे। वही गुंबद को बनाने में 160 किलो पीतल का इस्तेमाल किया गया। पहली नजर देखने में यह ताजमहल असली ताजमहल की कॉपी लगेगा, लेकिन इसमें नीले और गुलाबी रंग इसे मोहब्बत की असल निशानी से अलग जरूर करता है।